थाना कमना नगर छेतर के अंतरगत बीते दिनों पुलिस को सूचना मिली थी कि बच्ची का कोई अपरण करके ले गया है पुलिस में तक परता दिखाते हुए 48 गंटे की वीतर ही नागपूर जुयारपी की बदत से बच्ची को सकोशल बचा कर घटना का सफल अनावरण किया पुलिस द्वारा बच्ची को परिजनों को सुपुद्र कर दिया गया बच्ची को पाकर परिजनों की च्वहरे खेल उठे और उन्होंने पुलिस को धन्यवाद दिया आपको बता दे थाना कमना नगर छेतर अंतरगत बीते दिनों एक बच्ची का अपहरण हो गया था जि युवक बच्ची को लेकर दिल्ली से तमिनाडू एक्स्प्रेस में बैठ गया है पुलिस आरूपी युवक को फॉलो करते हुए नाखपुर पहुची और नाखपुर जी आरपी की मदद से पुलिस ने बच्ची को सकोशल रिहा कर दिया देखिए दिनांग 15 जनवरी 24 को थाना कमला नगर पर सुचना मिली कि ये दो वर्ष की बच्ची है उसको किसी युवक ने उसको अपहरण कर लिया है और लेकर चला गया है ये सुचना इस बच्ची की माने दी जानकारी करने पर यह पता हुआ कि ये युवक जो है इस से परताल की गई तो पादा चला कि ये युवक दिली से इसने तमिलनाटो एक्स्प्रेस पकड़ नहीं है और बच्ची को लेकर जा रहा है और इस युवक के पास कोई मुवाइल फोन भी नहीं था तदकाल थाना कम्रानगर पुलिस की पुलिस टीम बनाई गई गई और ट नाकपुर जी आरपी की मदद से पकड़ लिया और हमारी टीम वहां जाके बच्ची को सकुसर ले आके उसके माता को माता पिता को सुपुर्ट कर दिया गया है इस अच्छी गुडवक के लिए इस पुरी टीम को 25,000 रोपय का कैश रिवार्ड बेर दर्व से दिया जा रहा तबी पुलीस टीम बनाकर ट्रेन में सवार होकर नाकपुर पहुची और नाकपुर जी आरपी की मदद से बच्ची को सकुशल रिहा कर लिया बच्ची को रिहा करने वाली टीम को डिसीपी सिटी ने अपनी ओर से 25,000 रुपे का इनाम भी खोशित किया प्रात अदर्पन न जीपोर